नमस्कार प्रदेश की खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके सातं क्या तोर आईए अब खबरे दिखते फस्तार से मुखे मंतरी शिवरा संग चोहां ने कहा है कि बेगा परिवार वर्षो से जिस जमीन पर काबिस है उन्हें उसका मालिकान हक दिया जाएगा वन भूमी पर वर्षों से काविज बेगा परिवारों को हटाया नहीं जाएगा ऐसे परिवारों को भूमी का पट्टा देने के लिए विशेश अभ्यान चलाया जाएगा वन अधिकार अधिनियम के तैक जिन बेगा परिवारों को भूमी आवंटित की गई है उनके खेतों में कुओं का निश्यूर कर निर्मान करवाया जाएगा उन्हें डीजल पंप भी उपलब्द करवाया जाएगा मुखे मंतरी शिवरा सिंग चोहान ने हनुमान जुयन्ती पर सभी नागरिकों और श्रत धालूं को बधाई और शुपकामनाई दी है चोहान ने कहा कि श्रीराम भक्त हनुमान के जीवन और चरतर से शिक्षान लेकर जीवन में सफलताय प्राप्त की जा सकती है हनुमान जी ग्यानी थे, गुर्णगराही थे, सत्य शील थे और उच्च आदर्शों से अनुशासत थे उनमें समवात कौशल और चोहान ने कहा कि हनुमान जी की श्रीराम भक्ती से प्रेणान लेकर जीवन के हरशीतर में सफलता पाई जा सकती है राजपाल आननी बेन पटेल ने कहा है कि अगले शिक्षा सत्र से प्रदेश के सभी महाविध्यालों में कक्षाओं के सु ववस्थित संचालन समय पर परिख्षाएं कराने और परिणाम घोशित करने के लिए सभी विश्विध्यालों द्वारा अपने अपने इस्तत पर अकादमिक कलेंडर तयार किया जाएगा इसके लिए सभी कुलपतियों को आवशक देशन द्रदेश जारी कर दिये गए हैं कादमिक कलेंडर तयार करने के लिए 6 अपरल को भूपाल में प्रदेश के सभी कुलपतियों की बैठक आयुजित की गई है वनवभागी तमाम कोशिशों के बाद भी प्रदेश में वन भूमी पर अतिक्रमन का सलसला जारी है पिछले साल 2017 में प्रदेश में नौसो अठटर हैक्टिया वन भूमी पर अतिक्रमन हुआ जंगलों से सट कर खेती करने वाले लोगों ने खेतों की सीमा बढ़ा कर बन भूमी पर कबज़ा कर लिया है ऐसे सबसे ज्यादा मामले सिबनी जिले में सामने आए हैं यहां 304 हेक्टिया भूमी पर कबज़ा हुआ है राजी शासंग की प्रस्तावेत मध्यप्रदेश जन सुरक्षा और संरक्षा वी नियाम विद्धेख से महिलाओं की निश्ता खत्रे में पढ़ जाएगी दरसल इसके टैरते किराए के आवासों या होस्टलों में रहने वाली कामकाजी महिलाओं और स्टुडेंट्स की जानकारी ठाने में देना अनिव्यार किया जा रहा है फिलाल इस बुलिटिन में तहीं आप बने रहे हैं यह मस्चिवी के साथ नमस्कार